आप सभी को गनेश चतुर्थी की अनेक शुब कापनाएं गनेश भगवान हमारे घर में पधारे और सारे विग्ण लेकर जाएं घर में पधारो गजानन जी, मेरे घर में पधारो, रिद्धी सिद्धी लेके आओ गन राजा, मेरे घर में पधारो, राम जी आना, लक्षमन जी आना, संग में लाना सीता मैया, मेरे घर में पधारो, ब्रह्मा जी आना, विश्नु जी आना, भोले शंकर जी को लाना, मेरे घ घर में पधारो घर में पधारो गजानन जी मेरे घर में पधारो लक्ष्मी जी आना गौरी जी आना सरस्वती मैया को ले आना मेरे घर में पधारो घर में पधारो गजानन जी मेरे घर में पधारो विग्मि को हरना, मंगल करना, कारज शुब कर जाना, मेरे घर में पधारो, घर में पधारो गजानन जी, मेरे घर में पधारो, गनपती बप्पा मोर्या, मंगल मूर्ती मोर्या हम सभी हर वर्ष, गनपती की स्थापना करते हैं, हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार, महारिशी बेद व्यास ने, महाभारत की रचना करी, लेकिन लिखना उनके वर्ष का नहीं था, अथा उन्होंने शिरी गनेश की अरादना करी, और गनपती जी से महाभारत लिखने की प् इखनकारे प्रारम हुआ इस कारण गनेश जी को ठकान तो होनी थी लेकिन उने पानी पीना भी वर्जित था अथा गनपती जी के शरीर का तापमान बढ़े नहीं इसलिए वेद्यास ने उनके शरीर पर मिट्टी का लेप किया और भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को गनेश जी की पूजा की मिट्टी का लेप सूखने पर गनेश जी के शरीर में अकरन आ गई इसी कारण गनेश जी का एक नाम पार्थिव गनेश भी पढ़ा महा भारत का लेखन कारे दस दिनों तक चला अनंध चतुर्थी को लेखन कारे संपन हुआ वेद्यास ने देखा गनपती का शारेरिक तापमान फिर भी बहुत बढ़ावा है और उनके शरीर पर लेप की गई मिट्टी सूख कर जड़ रही है तो वेद व्यास ने उन्हें पानी में डाल दिया इन दस दिनों में वेद व्यास ने गनेश जी को खाने के लिए विभिन पदार्थ दिये तभी से गनपती बेठाने की प्रथा चल पड़ी है इन दस दिनों में इसलिए गनेश जी को उनकी पसंद के विभिन भोजन अर्पित किये जाते हैं गनेश जी का सबसे लोक्प्रिय मंत्र है एक दंताय विद्महई वक्रतुंडाय धी मही तनो दंती प्रचो द्यात एक दंत को हम जानते हैं वक्रतुंड का हम ध्यान करते हैं और वह दंती यानी गजानन हमें प्रेड़ना प्रदान करते हैं जय श्री गनेश